गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स, आप सभी का स्वागत है आज की क्लास में। देखिए, जैसा कि आप सभी को पता है कि हमने क्यू एंड क्यूबॉइड के तीनों पार्ट कंप्लीट करे हैं। उस क्लास का बहुत बेहतरीन रेस्पॉन्स मिला है आपके द्वारा, ठीक है, काफ़ी व्यूज़ गए हैं। आप सभी क्लास को लाइक एंड शेयर करिए। देखिए, आज का जो हमारा टॉपिक है वो आपको थंबनेल से प्राप्त हो चुका होगा। आज का जो हमारा चैप्टर है वो है डेटा सफिशिएंसी, ठीक है। ये कोई भी न्यू चैप्टर नहीं है, केवल इसमें आपको डेटा को अरेंज करना सिखाया जाएगा कि किस तरह से इसको अरेंज करते हैं, ठीक है। यूपीएससी का एग्जाम हो तो उसमें कभी-कभी एक क्वेश्चन आपसे इस प्रकार से पूछा जाता है कि वो ये कहता है कि यदि ये डेटा दिया है तो इस डेटा को हम किससे प्राप्त कर सकते हैं, और जो बैंकिंग की तैयारी कर रहे होंगे या किसी और कॉम्पिटिशन की कर रहे होंगे उनको पता होगा कि डेटा सफिशिएंसी कितना मोस्ट इंपोर्टेंट चैप्टर है, ठीक है। तो उसी क्रम में हम अपनी आज की श्रृंखला को बढ़ाते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। Let's crack UPSC CSE with India's largest learning platform, और वे जानते हैं आप सभी क्या है, वे है Unacademy, ठीक है। चलिए भैया, देखिए ये मेरा छोटा सा एक इंट्रो है। मैं Pankaj Agarwal लास्ट नाइन ईयर से पढ़ा रहा हूँ, फॉर्मर फैकल्टी हूँ महिंद्रा कैरी पावर पैरामाउंट की। प्रेजेंटली मैं Unacademy से जुड़ा हूँ। देखिए ये हमारी Telegram Channel की इन्फॉर्मेशन है और हमारी स्पेशल क्लास की इन्फॉर्मेशन है, ठीक है भैया। चलिए देखिए, यदि आपने अभी तक प्लस या आइकॉनिक में Subscription नहीं लिया है तो जल्दी से प्लस या आइकॉनिक में Subscription लें, क्योंकि आपको पता है कि जैसे कि मैं कहता हूँ कि नो सिलेक्शन विदाउट Subscription. यदि आपके पास Subscription नहीं है तो आप सिलेक्शन में कहीं ना कहीं थोड़ा सा पीछे चल रहे हैं। देखिए बेनिफिट क्या रहेगा, प्लस में डेली लाइव क्लासेस रहेंगी, लाइव टेस्ट रहेगा, अनलिमिटेड एक्सेस रहेगा और इंस्ट्रक्ट कोर्स रहेगा, ठीक है। यदि इसी को हम आगे बढ़ाते हैं तो फिर देखते हैं कि प्लस में जो आपकी फीस है वन ईयर की वो है forty nine thousand five hundred, two year के लिए सेवेंटी टू थाउजेंड और थ्री ईयर के लिए नाइन्टी थाउजेंड। लेकिन यदि आप मेरे साथ जुड़ते हैं तो आपको एडिशनल टेन परसेंट ऑफ मिलेगा, फिर फीस हो जाएगी आपकी forty four thousand five fifty, two year के लिए सिक्सटी फोर थाउजेंड एट हंड्रेड और थ्री ईयर के लिए एट्टी वन थाउजेंड। बट आपको ध्यान रखना होगा भैया, आपको अप्लाई करना होगा PA01 में ताकि आपको एडिशनल टेन परसेंट का ऑफ मिले, ठीक है। तो चलिए आगे देखते हैं। देखिए अब यदि हम बात करते हैं आइकॉनिक की, तो आइकॉनिक में बेनिफिट क्या रहेगा, पर्सनल कोच रहेगा, डेली मेंस एंड क्वेश्चन की आंसर प्रैक्टिस रहेगी, स्टडी प्लान रहेगा और पर्सनलाइज फीडबैक रहेगा। यहाँ पर जो आपकी वन ईयर की फीस है वो sixty nine thousand five hundred, two year की वन लाख सेवन थाउजेंड और थ्री ईयर की one lakh forty one thousand. But आपको ध्यान रखना है कि आपको अप्लाई करना होगा PA01। यदि आप इसे अप्लाई करते हैं तो फिर आपको एस्पेक्टली टेन परसेंट का एडिशनल ऑफ मिलेगा, जो फीस आपके सामने है वो रह जाएगी, ठीक है। चलिए देखिए, आप सभी जानते हैं कि Prelims के साथ साथ आपको मेंस की भी प्रिपरेशन करनी है, तो मेंस को ध्यान में रखते हुए ऑप्शनल कोर्सेज को भी आपको ध्यान में रखना होता है। तो उसमें one year, two year, three year की फीस है, लेकिन डिस्काउंट के बाद में वन ईयर की फीस हो जाएगी twenty four thousand seven fifty, two year के लिए थर्टी सिक्स थाउजेंड और थ्री ईयर के लिए फोर्टी फाइव थाउजेंड, ठीक है। अब इसी क्रम में आगे बढ़ते हैं। चलिए देखिए, यदि आप हमारी Unacademy Learning App डाउनलोड करते हैं तो आपको पता होगा कि उसमें मेरी फोर टू फाइव क्लास रहती है।
ठीक है, यदि फोर टू फाइव मेरी क्लास है तो उसमें क्या रहेगा, उसमें आपको हमारा डीआई का पार्ट चल रहा है, ठीक है भैया, डीआई का पार्ट चल रहा है, उसमें हम डीआई पढ़ रहे हैं, तो आप उसको ज्वाइन कर सकते हैं। देखिए एटीन्थ ऑफ जनवरी से हमारे बैचेस स्टार्ट हो चुके हैं, ठीक है। देखिए यदि आपका टारगेट 21 है तो उसको ध्यान में रखते हुए आपकी सिक्स मंथ्स के बैचेस हैं, जो आपका जून में Prelims होने वाला है उसको ध्यान में रखते हुए बैचेस स्टार्ट किए गए। और यदि आपका टारगेट 22 है तो आपके लिए वन ईयर का बैच रहेगा, ठीक है। ये कंप्लीट बैच बैचेस आपके इंग्लिश में है, हिंदी में और बाइलिंगुअल भी है, ठीक है। तो इनको आप हमारे माध्यम से ज्वाइन कर सकते हैं। किसी भी बैच में एनरोल करने के लिए आपको अप्लाई करना होगा PA01, ठीक है। यदि आपका टारगेट 23 है तो उसको ध्यान में रखते हुए टू ईयर के कंप्लीट बैचेस स्टार्ट किए गए, ठीक है। इसमें आपको ध्यान रखना होगा कि एनसीईआरटी बेस्ड पूरी आपका सिलेबस रहेगा और बैचेस जो स्ट्रेंथ रहेगी वो आपकी बाइलिंगुअल रहेगी। देखिए Unacademy ने कॉम्बो स्टार्ट किया। कॉम्बो में क्या है, देखिए ऑप्शनल के साथ में आपको या तो आप UPSC CSE जीएस का आइकॉनिक ले सकते हैं या ऑप्शनल के साथ में हम UPSC CSE का प्लस का ले सकते हैं। तो उसका बेनिफिट क्या रहेगा, यदि आप आइकॉनिक में जाते हैं तो उसकी फिर फीस है वन ईयर की eighty eight thousand around, two year की one lakh thirty one thousand और थ्री ईयर की one lakh sixty seven thousand. यदि आप प्लस में जुड़ते हैं तो उसका बेनिफिट क्या है, वन ईयर की सेवेंटी थाउजेंड, टू ईयर की नाइन्टी नाइन थाउजेंड और थ्री ईयर की one lakh twenty one thousand. यदि इसमें आपको एडिशनल ऑफ चाहिए तो आपको अप्लाई करना होगा PA01, ठीक है भैया। चलिए इसी क्रम में आगे देख लेते हैं। देखिए आप सभी को मैं बता चुका हूँ कि ट्वेंटी फिफ्थ ऑफ जनवरी से आपके आइकॉनिक के प्राइस बढ़ने वाले हैं। उसके लिए आपको क्या करना होगा, जल्दी से आइकॉनिक Subscription ले लीजिए। उसमें बेनिफिट क्या रहेगा, पर्सनल कोच मिलेगा, मेंस की टेस्ट सीरीज का एवोल्यूशन रहेगा, स्टडी प्लानर रहेगा, साथ में बूस्टर सेशंस रहेंगे, डेली वर्कशॉप रहेगी, ठीक है, आंसर राइटिंग कोर्स रहते हैं उसमें, और आपकी जो डेली कंटेंट है वो आपकी स्पीड को इंक्रीज करेगा, ठीक है। ये हमारी स्पेशल क्लास है फोर टू फाइव। यदि आप इसमें जुड़ते हैं तो आपको पता है कि मंडे टू फ्राइडे हमारी क्लास रहती है, फ्राइडे हमारा इसमें टेस्ट रहता है फोर टू सिक्स के लिए, ठीक है। चलिए देखिए, यदि आपने अभी तक हमारा टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन नहीं करा है तो जल्दी से इस ग्रुप को ज्वाइन करें। यह है Unacademy एंड उसको Pankaj Agarwal. तो चलिए आज की क्लास को प्रारंभ करते हैं। देखिए चैप्टर लिखा हुआ डेटा सफिशिएंसी, ठीक है, आंकड़े पर्याप्तता, इसका आज पार्ट वन रहेगा, ठीक है। तो पहले तो मैं आपको ये बताता हूँ, इस मतलब मैं आपको ये समझाना चाहता हूँ कि डेटा सफिशिएंसी में किस तरह से हमारी क्वेश्चंस रहेंगे, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। देखिए उसको एग्जाम्पल से समझेंगे तो ज्यादा अच्छा रहेगा। देखिए सबसे पहले यहाँ पर आपको एक स्टेटमेंट दिखाई दे रहा है ना, ये देखिए आपका एक कथन है, कथन में उसने क्या लिखा, डी के कितने पुत्र हैं। अब इसमें आपको आंसर नहीं देना होता, डेटा सफिशिएंसी का मतलब क्या होता है, डी के कितने पुत्र हैं वो पूछ रहा है, और उसके लिए कूट लिखा हुआ है यहाँ पर वन और टू। इसका मतलब क्या है कि डी के कितने पुत्र हैं ये आपको पहले वाले कूट से प्राप्त होगा, दूसरे वाले से प्राप्त होगा, इन दोनों को जोड़कर प्राप्त होगा, इन दोनों से नहीं आएगा, ठीक है। जैसे कि ऑप्शन ए में क्या कह रहा है, केवल एक से उत्तर प्राप्त किया जा सकता है दूसरे, इसका मतलब केवल इसका आंसर क्या टिक कर देंगे, ए कर देंगे। बी का मतलब क्या है, केवल सेकंड वाले कूट से आंसर मिल सकता है, फर्स्ट वाले से नहीं, इसका मतलब इसका आंसर क्या होगा, फिर बी होगा। फर्स्ट और सेकंड दोनों के माध्यम से उत्तर प्राप्त नहीं किया सकता, इसका मतलब पहली और दूसरी इंफॉर्मेशन में जोड़ दूं फिर भी हमारे पास आंसर नहीं आएगा, तो उसके लिए आपको टिक करना होगा सी। लेकिन जब हमारा आंसर पहले और दोनों दोनों को एक साथ प्रयोग कर कर आएगा तो आपका आंसर क्या रहेगा, डी रहेगा। इसमें आपको ये बताना होता है कि जो उसने कूट दिया गया मतलब एक दो तीन, इसमें मैक्सिमम तीन या चार जाते हैं, आप उनका प्रयोग करके आंसर किस प्रकार से प्राप्त करते हैं। जैसे कि उसने बोला डी के कितने पुत्र हैं, ठीक है, तो मैं स्लाइड को क्लियर करके बताता हूं। जैसे कि उसने बोला डी के कितने पुत्र हैं, पॉइंट वन क्या कह रहा है, बी और एफ के के भाई है, बी और एफ किसके भाई हैं, के के। तो ये ग्राफ कुछ इस तरह से बनेगा, लेकिन अभी के का एजेंडा नहीं आया हमारे पास, ठीक है। अब उसने बोला सेकंड पॉइंट क्या कह रहा है, के डी की पुत्री है, के किसकी पुत्री है, डी की, तो ये ग्राफ आ गया, ठीक है। अब वो क्या कह रहा है इसमें, उसने क्वेश्चन क्या पूछा था कथन में, डी के कितने पुत्र हैं। अब देखिए यदि हम बात करते हैं, इससे फर्क नहीं पड़ेगा डी मेल है या फीमेल है, क्योंकि डी का कोई जेंडर नहीं आया, उससे कोई बात नहीं। लेकिन उसने बोला डी के कितने पुत्र हैं, एक तो है बी और एक है एफ, के पुत्री नहीं है, इसका मतलब के पुत्र नहीं है तो पुत्री है, इसका मतलब कंफर्म हो गया दो पुत्र है। लेकिन ये आपको कैसे पता पड़ा, जब आपने पहली वाली इंफॉर्मेशन को यहां पर लिखा और दूसरी वाली को यहां पर लिखा, इसका मतलब यदि आपके पास ये पहली और दूसरी दोनों इंफॉर्मेशन को आप जोड़ दें, फर्स्ट और सेकंड को, तभी तो आपको पता चला कि डी के कितने पुत्र हैं। तो इसका मतलब कौन सा विकल्प टिक करेंगे, फर्स्ट और सेकंड दोनों को एक साथ प्रयोग कर उत्तर प्राप्त किया जा सकता है। तो इस क्वेश्चन के लिए आपका आंसर क्या रहेगा भैया, डी रहेगा। I think इतना समझ में आ गया होगा। डेटा सफिशिएंसी में आपको उत्तर बताना होता है कि जो आपको कूट दिया गया वो किसके माध्यम से आएगा, पहले वाले कूट के माध्यम से आएगा तो ए टिक करिए, दूसरे वाले कूट के माध्यम से आएगा तो बी टिक करिए, और यदि दोनों के माध्यम से नहीं आएगा तो सी करिए, और दोनों के माध्यम से आएगा तो डी करिए, ठीक है। ये आपके एबीसीडी लगभग इसी सीक्वेंस में होती है, लेकिन एग्जाम में फिर भी आप इनको देख सकते हैं। अगर यहाँ पर सपोज करिए एक और कूट आ गया थ्री, तो फिर उसके लिए इनकी क्या हो जाएगी, इनकी लैंग्वेज चेंज हो जाएगी, मैं थ्री वाले भी कराऊंगा, ठीक है। तो आज की क्लास में हमारे टू कोड वाले रहेंगे क्वेश्चन, ताकि आपको दो से सिखाया जा सके, ठीक है। और एक इसमें क्वेश्चन एक या वाला भी बनता है, मतलब पहला या दूसरा दोनों में से किसी एक का प्रयोग करके उत्तर आ जाए, तो उनको जो हमारी डेटा सफिशिएंसी की पार्ट टू पार्ट थ्री रहेगा, अप टू एन तक रहेगा, जो भी नंबर रहेंगे हमारे टू रहे, थ्री रहे, फोर रहेंगे, उसमें हम आपको डे बाई डे एक एक नया पार्ट, डे बाई डे एक एक नया टाइप दिखाएंगे, ठीक है। मतलब मैं आपको हर टाइप के क्वेश्चन कराऊंगा, ताकि ऐसा ना हो कि आप ये ना कहेंगे सर आपने केवल दो कोड वाले कराए, तीन का नहीं कराया है, सर आपने केवल या वाला तो कराया ही नहीं है। हम day by day step by step एक एक क्वेश्चन, मतलब एक एक डिफरेंट टाइप के क्वेश्चन करते आएंगे, ठीक है। तो I think ये सभी की समझ में आ गया होगा कि डेटा सफिशिएंसी में आप सभी को क्या करना होता है।
डेटा सफिशिएंसी में केवल आपको ये बताना होता है कि जो कथन दे रहा है, जैसे कि उसने यहाँ पर एक कथन दिया है, मैं फिर से एक बार समझा देता हूँ, ये जो कथन उसने बोला है कि डी के कितने पुत्र हैं, ठीक है। अब कूट वन कूट टू है, इसका मतलब इन दोनों से किस प्रकार से उत्तर प्राप्त कर सकते हैं। इसमें उत्तर टिक नहीं करना होगा कि डी के दो पुत्र आ गए, सर दो तो आंसर देखिए नहीं, दो नहीं आंसर आएगा। इसमें आपको ये बताना है जो कूट लिखा हुआ ना, पहला और दूसरा, इनमें से किसका प्रयोग करके उत्तर आ सकता है। I think ये बात तो सभी की समझ में आ गई होगी। चलिए अब हम क्वेश्चन स्टार्ट कर लेते हैं, है ना। तो पहला प्रश्न है, बहुत मैंने ये जो आपका प्रीमियर बनाया बहुत अच्छे से और तरीके से बनाया है, ताकि आपको बिल्कुल भी ऐसा ना लगे कि वो डेटा सफिशिएंसी बहुत सारे स्टूडेंट पहली बार पढ़ रहे होंगे, ठीक है। इसके एग्जाम में कम से कम दो क्वेश्चन आ जाते हैं, है ना। सामान्य सी बात है, यूपीएससी में पूछता है कि ये स्टेटमेंट है, इसका कोड ये है, तो फिर पूछता है कि किस कोड से इसका उत्तर प्राप्त किया जा सकता है, ठीक है। अब क्वेश्चन नंबर फर्स्ट देखिए क्या कह रहा है, ई की कितनी पुत्री है, ठीक है। मैंने कोशिश ये की है आज की क्लास में कि हर चैप्टर के लगभग दो दो प्रकार के हमने उसमें क्वेश्चन रखे हैं, ठीक है। जैसे कि ब्लड रिलेशन का एक मैंने एग्जाम्पल बता दिया, एक ये क्वेश्चन कर रहे हैं, ठीक है, ताकि जब आप दो क्वेश्चन कर लेंगे तो आपको समझ में आ जाएगा इजीली कम से कम कि इनका हम किस तरह से प्रयोग कर सकते हैं। तो देखिए क्या कह रहा है, ई की कितनी पुत्री है। अब कूट पहला क्या कह रहा है, सी और जी आई की बहन है, और आगे उसने बोला ई आई के पिता है। तो आपको ये बताना है कि ई की कितनी पुत्री है। ये केवल फर्स्ट वाले से आ सकता है, सेकंड वाले से आ सकता है, या दोनों का प्रयोग करके आएगा, दोनों का प्रयोग करके नहीं आएगा। आपको A B C D E answer बताना है, ठीक है भैया। तो पहले इसको आप करके प्रयास करिए, फिर मैं आपको बताता हूं कि इसमें इसका सॉल्यूशन क्या रहेगा, ठीक है। चलिए, इसमें उत्तर लगाना ही बहुत सबसे बड़ा विकल्प है। यदि आपको ऑप्शन टिक करना आ गया ए बी सी डी, इसमें आंसर फाइंड आउट करना नहीं है, इसमें यह देखना है कि जो हमारा आंसर आया वो ए से आएगा, बी से आएगा, सी से आएगा, डी से आएगा, ठीक है। हाँ, मतलब जो आंसर आया उसके लिए हमें ए टिक करना है, बी टिक करना है, सी टिक करना है या डी टिक करना है, ठीक है। तो I think एक मिनट का समय देता हूं मैं इसमें, देखो फर्स्ट क्वेश्चन है, हो सकता है कि आपको भाषा में थोड़ी समस्या आ रही हो, लेकिन जैसे जैसे आप क्वेश्चन करेंगे पहला, दूसरा, तीसरा, तो धीरे धीरे आपको समझ में आने लगेगा, ठीक है भैया। देखिए अब सिंपल वो ये कह रहा है कि ई की कितनी पुत्री है, तो हमें क्या करना है, पहले हमें सी, पहला वाला कूट लेना, क्या करना, सी और जी आई की बहन है, सी और जी किसकी बहन है, आई की, ठीक है। चलिए मैं इसको थोड़ा यहां बना देता हूं, थोड़ा वहां हो सकता है कि मे भी आपको प्रॉपर विजिबल ना हो। सी और जी किसकी बहन है, आई की, ठीक है। अब सी और जी पे नेगेटिव साइन आ गया, लेकिन आई पर भी कोई साइन नहीं आया, प्लस या माइनस का, तो इस पर प्लस या माइनस लिख के छोड़ दीजिए। आगे क्या कह रहा है, ई आई के पिता है। अब देखिए ई पिता है आई के। अब क्वेश्चन क्या पूछा था उसने, ई की कितनी पुत्री है, एक पुत्री सी है, एक पुत्री जी है, लेकिन आई का कोई भी जेंडर कंफर्म नहीं है, तो दो पुत्री भी हो सकती हैं और तीन भी हो सकती हैं। इसका मतलब पहला और दूसरा दोनों को मिलाकर उत्तर प्राप्त नहीं किया जा सकता। तो इसका आंसर क्या होगा भैया? पहले क्वेश्चन का आंसर सी होगा। आई थिंक समझ में आ गया ना आपका, क्योंकि देखो केवल एक से तो उत्तर प्राप्त किया नहीं जा सकता, केवल दो से भी उत्तर प्राप्त नहीं किया जा सकता। लेकिन हाँ, हम ये जरूर कह सकते हैं कि पहले और दोनों दोनों के माध्यम से उत्तर प्राप्त नहीं किया जा सकता, क्योंकि जब हमने दोनों इंफॉर्मेशन को मर्ज करा तो आपने ये देखा कि सी और जी का जेंडर आ गया लेकिन आई का जेंडर नहीं आया। जब आई का जेंडर नहीं है तो हम कैसे कह सकते हैं कि ई की कितनी पुत्री होंगी? दो भी हो सकती है, तीन भी हो सकती है, कंफर्म तो नहीं है। तो जब कंफर्म आंसर नहीं आएगा तो आपको क्या टिक करना होगा? सी करना होगा। मतलब इन दोनों को मिलाकर भी आप उत्तर प्राप्त नहीं कर सकते। आई थिंक पहला प्रश्न भैया सभी के समझ में आ गया होगा, ठीक है। और देखिए जो विद्यार्थी हमारे साथ फर्स्ट टाइम जुड़े हैं वो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जाकर हमारे टेलीग्राम ग्रुप को जरूर ज्वाइन करें, और जो विद्यार्थी रेगुलर देख रहे हैं वो उस क्लास को लाइक एंड शेयर जरूर करें, क्योंकि मैं आपके साथ में लाइव नहीं हूँ, बट आपको ये करते रहना है, ठीक है। अब क्वेश्चन नंबर सेकंड देखिए, बड़ा ही अच्छा प्रश्न है, क्या कह रहा है? पंक्ति में कुल कितने विद्यार्थी हैं? ठीक है भैया, पंक्ति में कुल कितने विद्यार्थी हैं? देखिए मैंने रैंकिंग ऑर्डर भी आपको पढ़ा दिया है, ब्लड रिलेशन भी आपको पढ़ा दिया है। अब आपको पूर्व ज्ञान के आधार पर डेटा सफिशिएंसी में उस ज्ञान का प्रयोग करना है, ये साधारण सी बात है। क्या कह रहा है? अमर पंक्ति में बाईस से पंद्रह है, ठीक है, हमने बात मानी, अमर पहला कोड हो गया। दूसरा क्या कह रहा है? गोपाल पंक्ति में दाएँ से तैतालीस में, गोपाल पंक्ति में दाएँ से तैतालीस में। अब आपको ये बताना है कि आपका उत्तर किससे आएगा, केवल फर्स्ट से आएगा, सेकंड से आएगा, दोनों को मिलाकर आएगा, दोनों को मिलाकर नहीं आ सकता, ठीक है। तो चलिए इसके लिए मैं आपको जल्दी से एक मिनट का समय दे देता हूँ। तो देखिए डेटा सफिशिएंसी जो, जो है वो कैलकुलेशन से ज्यादा लैंग्वेज का चैप्टर है, आपको इसकी भाषा समझनी होगी, है ना। हाँ भैया, तो देख लीजिए जल्दी। क्वेश्चन नंबर सेकंड, पंक्ति में कुल कितने विद्यार्थी हैं? आपको विद्यार्थी नहीं बताने कितने हैं, आपको ये बताना है कि कुल विद्यार्थी प्राप्त करने के लिए केवल पहला वाला डेटा पर्याप्त है या केवल दूसरा वाला डेटा पर्याप्त है या दोनों को मिलाकर भी पर्याप्त नहीं है, ठीक है। हाँ, तो जल्दी से आई थिंक आप सभी ने बना लिया होगा क्वेश्चन नंबर सेकंड। ज्यादा समय ना लेते हुए इस प्रश्न को हल कर देता हूं मैं, ठीक है। और आप सभी को पता है कि टू थर्टी पर हमारी क्लास रहती है Unacademy UPSC CSE क्विस्ट पर है। अब वो हिंदी से क्विस्ट पर चली गई है, वहां पर भी बट वो क्लास इंग्लिश और हिंदी दोनों माध्यम से रहती है, तो इसलिए अब जो हमारी टू थर्टी वाली क्लास है वो Unacademy UPSC CSE क्विस्ट पर है, ठीक है। और फोर टू फाइव आप सभी को पता है कि Unacademy Learning App पर हमारी क्लास रहती है। तो चलिए क्वेश्चन नंबर सेकंड देख लेते हैं, पंक्ति में कुल कितने विद्यार्थी हैं। उसने बोला अमर पंक्ति में बाएं से पंद्रहवां है, तो यदि हम कोई पंक्ति बनाते हैं तो अमर कितना है, बाएं से पंद्रहवां है, अमर बाएं से पंद्रहवां है, ठीक है। आगे उसने बोला गोपाल पंक्ति में दाएं से तैतालीसवां है, गोपाल पंक्ति में दाएँ से तैतालीसवां अब देखिए, ये तो जो क्वेश्चन है, ये तो पहला पहला वाला डेटा हो गया और ये सेकंड वाला डेटा हो गया। इन दोनों को मिलाकर भी क्या आप बता सकते हो कि पंक्ति में कुल कितने विद्यार्थी नहीं? क्योंकि यहाँ पर हमें ये पता नहीं चल रहा है कि अमर और गोपाल के मध्य में कितने विद्यार्थी हैं। एक्स हो गए। अब इसका मतलब हम पहले और दूसरे को दोनों को मिलाकर भी उत्तर प्राप्त नहीं किया सकता तो आंसर क्या टिक करेंगे? सी। तो दूसरे का आंसर क्या रहेगा? सी रहेगा। जब यदि उत्तर प्राप्त नहीं होगा तो आपको सी आंसर टिक करना होगा भैया। समझ में आ गया? आई थिंक दूसरा प्रश्न सभी की समझ में आ गया होगा, बड़ा ही अच्छा प्रश्न था, है ना? हाँ। पहले वाले प्रश्न में भी आई थिंक आपका सी आंसर आया था, क्योंकि हम ये नहीं बता पाए थे कि कितनी पुत्रियाँ हैं। दूसरे वाले प्रश्न में भी हम ये नहीं बता पाए हैं कि सर टोटल नंबर कितना होगा। जब तक कंफर्म उत्तर नहीं आता, इसका मतलब क्या वो डेटा अपर्याप्त है। पहला, दूसरा, तीसरा जो भी दिया गया होगा। इसका मतलब इन दोनों के माध्यम से आप ये नहीं बता सकते कि पंक्ति में कुल कितने विद्यार्थी हैं। ठीक है भैया? तो चलिए अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर थर्ड, अजीत के पिता का जन्म किस दिन हुआ? ठीक है, किस दिन है, इसको किस दिन, इस किस तिथि को कर लीजिए, है ना? दिन का मतलब क्या सोमवार, मंगलवार, बुधवार आ जाएगा। इस दिन को यहाँ पर आप किस तिथि को कर लीजिए, है ना भैया? कंफ्यूजन थोड़ा सा वो दिन में आप वरना मंडे ट्यूसडे फ्राइडे आ जाएगा। इसको लिख लीजिए किस तिथि को हुआ, मतलब डेट को हुआ, ठीक है। मैं इसको और क्लियर करके लिख देता हूँ, थोड़ा समझ में शायद ना आ रहा हो। ये हमारा ये है, अमर के पिता का जन्मदिन किस डेट को हुआ, ठीक है। क्लियर लिख देता हूँ यहाँ डेट, अब आप क्लियर रहेगा दिनांक, ठीक है। करिए इसे सॉल्व। Question number third, Ajit के पिता का जन्म किस डेट को हुआ? क्या कह रहा है, अजीत को याद है कि उसके पिता का जन्म 11 मार्च के बाद, लेकिन 19 मार्च से पहले हुआ। डेटा फर्स्ट है। सेकंड में कह रहा है अजीत की बहन को याद है कि उसके पिता का जन्म 17 मार्च के बाद, लेकिन 24 मार्च से पहले हुआ। तो आपको ये देखना है कि आप किसके माध्यम से कंफर्म उत्तर प्राप्त कर सकते हैं, फर्स्ट के, सेकंड के, ठीक है। यदि फर्स्ट के कर सकते हैं तो आंसर ए आएगा, केवल सेकंड से कर सकते हैं तो बी आएगा, दोनों को मिलाकर उत्तर नहीं आ रहा है तो सी आएगा, दोनों को मिलाकर आ, उत्तर आ रहा है तो डी आंसर आएगा, ठीक है। तो जल्दी से कर लीजिए। क्वेश्चन नंबर थर्ड है आपका, आप सभी को ध्यान रखना है, क्लास को लाइक एंड शेयर करना है, इसकी आवश्यकता नहीं रहनी पड़नी चाहिए बार बार आपसे कहने के लिए। तो क्वेश्चन नंबर थर्ड आपके सामने है, जल्दी से। आई थिंक सभी को समझ में आ गया होगा कि किस प्रकार से आपको विकल्पों का चयन करना है, A B C D. Data sufficiency इसीलिए सबसे अंत में पढ़ाया जाता है क्योंकि इसमें coding decoding, blood relation, direction, ranking, sitting, clock, calendar.
है ना। लगभग ये मुख्य सात चैप्टर होते हैं, इनको मिलाकर ही डेटा सफिशिएंसी बनता है, ठीक है। मैं फिर से बता देता हूँ, coding decoding, blood relation, direction, ranking, sitting, clock, calendar, ठीक है। इनको मिलाकर ही डेटा सफिशिएंसी बनता है, क्योंकि इन्हीं के माध्यम से पूछा जाता है कि आपसे क्या रहेगा। देखिए देखते हैं, अब फर्स्ट वाला डेटा क्या कर रहा है, अजीत के पिता का जन्म किस दिन हुआ, ये कथन है। अब पहला वाला डेटा क्या है, अजीत को याद है कि उसके पिता का जन्म ग्यारह मार्च के बाद हुआ, इसका मतलब ग्यारह के बाद है और कब है, उन्नीस से पहले है। ये तो हो गया डेटा हमारा फर्स्ट, ठीक है। अब इसी में देख लेते हैं सेकंड क्या कह रहा है, अजीत की बहन को याद है कि सत्रह के बाद है और चौबीस से पहले है। अब इन दोनों में कौन सी डेट कॉमन है, अठारह कॉमन है ना। इसका मतलब सत्रह से इधर नहीं आ सकते, उन्नीस से आगे नहीं जा सकते, इसका मतलब अठारह तारीख को हुआ। इसका मतलब पहले और दूसरे डेटा का प्रयोग करने के बाद ही तो प्राप्त होगा। वैसे तो आप कंफर्म नहीं कर सकते, यदि केवल एक को लेते हो तो ग्यारह से उन्नीस के बीच में समझ में नहीं आएगा भाई, आठ दिन हो गए। उसी प्रकार से सत्रह और चौबीस के बीच में ये भी नहीं ले सकते। लेकिन जब हमने इन दोनों को मर्ज कर दिया तो हमें पता चला कि ग्यारह के बाद है, उन्नीस से पहले, और यहाँ पर सत्रह के बाद है, चौबीस से पहले। इसका मतलब अठारह डेट आ गई। इसका मतलब है ये दोनों इंफॉर्मेशन हमारे पास होंगी, तो इसमें आंसर क्या लगाएंगे, डी लगाएंगे। समझ में आ गया। इसका मतलब हम ये कह सकते हैं भैया कि सर यदि पहली और दूसरी दोनों इंफॉर्मेशन हमें दे दिया है तो हम बता सकते हैं कि अजीत के पिताजी का जन्म किस दिन हुआ हो, क्योंकि अजीत भी भुलक्कड़, अजीत को याद था कि ग्यारह के बाद पिताजी का जन्म, लेकिन उन्नीस से पहले है। अजीत की बहन भी भुलक्कड़, वो भी भूल गई, लेकिन उनको उन दोनों ने इस डेट को मिलाकर ये निकाला। अजीत ने ये सोचा कि यदि मेरे पास भी कुछ डेटा है और दीदी के पास भी कुछ डेटा है, यदि हम इन दोनों को मिलाकर देखते हैं तो हमारे में कॉमन डेट क्या आ रही है, अठारह। क्योंकि ग्यारह के बाद है, उन्नीस से पहले है, उधर सत्रह के बाद है, चौबीस से पहले है। इसका मतलब उन दोनों की जो जानकारी उनको संयुक्त रूप से मिला दें तो आंसर क्या आ जाएगा, डी आ जाएगा, ठीक है। यदि फर्स्ट और सेकंड को मर्ज करते हैं तो इसका मतलब डी से आपका उत्तर आ सकता है, विकल्प डी सही कह रहा है, ठीक है। चलिए अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। या क्वेश्चन नंबर फोर देखिए क्या कह रहा है। अब देखिए कभी कभी वो स्टेटमेंट में भी आपको इन्फॉर्मेशन देता है, जैसे कि उसने इस क्वेश्चन में इंफॉर्मेशन दी है, डी सी की बहन है तो डी का ए से क्या रिश्ता है। अब डी सी की बहन है, इसका प्रयोग आपको ग्राफ बनाने के लिए करना होगा, है ना। यदि वो कभी आपको कथन में इंफॉर्मेशन देता है, इसका मतलब वो ये कहना चाह रहा है कि इसका प्रयोग आप ग्राफ को बनाने के लिए या इंफॉर्मेशन को जानने के लिए कर सकते हैं, ठीक है। लेकिन हाँ, उसके साथ आपको ये देखना होगा कि इस इंफॉर्मेशन के साथ कौन सी कौन सी इंफॉर्मेशन मिलाई जाए। ए वाली मिलाए तो केवल ए से उत्तर आ जाए, बी वाली मिलाएंगे तो केवल बी से आ जाए। इन दोनों को इसके साथ मिला रहे हैं उत्तर फिर भी नहीं आ रहा तो आंसर सी लगाएंगे, और इन दोनों को मिलाकर उत्तर आ रहा तो आंसर डी लगाएंगे, ठीक है। तो क्वेश्चन नंबर फोर को जल्दी से आप सभी देख लीजिए क्या कह रहा है वो आपसे।
डी सी की बहन है, डी का ए से क्या रिश्ता है, ठीक है भैया। तो I think question number four बनाने का प्रयास कर रहे होंगे, लगभग धीरे धीरे समझ में भी आने लगा होगा। यदि किसी भी विद्यार्थी की कोई भी क्वेरी है ना, तो उसका एक बड़ा ही सरल माध्यम बता रहा हूं आपको। आप टेलीग्राम पर क्वेश्चन पोस्ट कर दीजिए, ठीक है। कुछ क्वेश्चन पोस्ट करते हैं मुझे बच्चे व्यक्तिगत रूप से या कभी सेंड करते हैं, ग्रुप में भी डालते हैं, तो उनका आंसर मैं जरूर सेंड करता हूँ, ठीक है। लेकिन कभी कभी क्या होता है, आपने कुछ क्वेश्चन पोस्ट करा, मेरे सॉल्व करने से पहले किसी स्टूडेंट ही उसका सॉल्यूशन भेज देता है ना। हाँ, तो यदि आपकी कोई भी क्वेरी है तो आप उस ग्रुप के माध्यम से हमसे पूछ सकते हैं। तो चलिए इस क्वेश्चन को बना लेते हैं। क्या करा, डीसी की बहन है, ये इंफॉर्मेशन हमें साथ में मिली है, हमने बना लिया। अब क्या करा है, ए बी की बहन है, अभी लिंक नहीं कर सकते, लेकिन सेकंड वाला बोला बी सी का भाई है, ये सेकंड डेटा है हमने। अब पहला वाला क्या कह रहा है, ए बी की बहन है, ये हमारा पहला वाला डेटा है। क्वेश्चन में क्या पूछ रहा है, डी का ए से क्या रिश्ता है। अब देखो डी का ए से क्या रिश्ता है, इसे प्राप्त करने के लिए आपको दूसरे और पहले दोनों को जोड़ना पड़ेगा, तभी आंसर आ सकता है। तो यदि आपने डी सी की बहन है, इससे पहले का तो लिंक डायरेक्ट बन नहीं रहा था, फिर आपने बनाया कि बी सी का भाई है बन गया, फिर उसने बोला कि ए बी की बहन है, तो डी का ए से क्या रिश्ता है, इसे प्राप्त करने के लिए आपको इन दोनों को जोड़ना होगा, तो आंसर क्या आएगा, डी आएगा। I think question number four समझ में आ गया होगा। अब तो चेहरे पर थोड़ी सी मुस्कान आ गई होगी, सर बहुत बढ़िया सर, आपने डेटा सफिशिएंसी भी करना सिखा दिया। देखिए गणित की जो डेटा सफिशिएंसी होती है उसको भी इसी माध्यम से सॉल्व करते हैं, है ना। उसमें भी वो आपसे बोल देगा कि एक आयताकार आपका मैदान है, उसकी इतनी क्षेत्रफल है, इतना ये है, तो बताइए कि किस डेटा से आंसर प्राप्त कर सकते हैं। डेटा सफिशिएंसी मैथ का हो, रीजनिंग का हो या किसी और का हो, उसे करने का मेथड यही है, ठीक है। यहाँ पर रीजनिंग है तो रीजनिंग पर बेस्ड क्वेश्चन कर रहे हैं, ठीक है। यदि गणित होगा तो गणित पर आधारित क्वेश्चन करेंगे। तो क्वेश्चन नंबर फोर भैया सभी के समझ में आ गया होगा। चलिए, और क्लास को लाइक एंड शेयर करते रहिए, बीच बीच में आपको याद दिलाना पड़ता है क्योंकि हमारे साथ स्टूडेंट मध्य में जुड़ते रहते हैं, कुछ पाँच मिनट बाद, कुछ दस मिनट बाद, कुछ क्लास के मिनट में आते हैं, कुछ क्लास क्लास में आते हैं, इसलिए मेरा ये कहना मेरा कर्तव्य है और करना आपका दायित्व है। तो चलिए क्वेश्चन नंबर फाइव देख लेते हैं। देखिए मैंने हर प्रकार के प्रश्नों का प्रयोग कराया आपको डे वन की क्लास समझाने के लिए। ब्लड रिलेशन के क्वेश्चन हमने कर लिए, आई थिंक अब ये डायरेक्शन का आया है, अभी कुछ इसमें सेटिंग के भी आएंगे, कैलेंडर का कर लिया। देखिए क्वेश्चन नंबर फाइव क्या करा है कि टी की टी के किस दिशा में है, ठीक है, की सॉरी के टी के किस दिशा में है। इसे करने के लिए उसने आपको डेटा दिया है कि पी टी के पी टी के दक्षिण में तथा एन के पूरब में है। दूसरे में कह रहा है कि एम टी के उत्तर में तथा के के पश्चिम में है, ठीक है। तो देखिए के टी के किस दिशा में है, ये किससे आप प्राप्त कर सकते हैं।
देखिए डेटा डायरेक्शन के क्वेश्चन डेटा सफिशिएंसी में थोड़े से इजी हो जाते हैं, जैसे कि मैं अभी आपको बताऊँगा। पहले आप इसे अपने माध्यम से करिए, है ना, क्योंकि यदि मैंने पहले से इसे बता दिया तो जो आप प्रयास कर रहे हैं वो आप नहीं करेंगे, वो आप इसे मिड में ही छोड़ देंगे, अरे सर आपने सॉल्व कर दिया, हम क्या करें इसे। देखिए इसका जो सेकंड क्वेश्चन रहेगा उसकी ऐसी ट्रिक बताऊँगा कि आप बोलेंगे अरे सर आपने ये पहले क्यों नहीं बताया, है ना। इसका जो सेकंड क्वेश्चन रहेगा उसके लास्ट में ट्रिक बताऊँगा क्वेश्चन डायरेक्शन के सॉल्व करने के लिए, ठीक है। तो क्वेश्चन नंबर फाइव को जल्दी से बना लीजिए। <coughs> सॉरी विद्यार्थी विद्यार्थियों, वक्त थोड़ा सा खराब चल रहा है मौसम की वजह से, ठीक है। तो चलिए देख लेते हैं के टी के किस दिशा में। पहला वाला कह रहा है पी टी के दक्षिण में है, पी दक्षिण में है टी के तथा एन के पूर्व में है, तथा एन के पूर्व में है। ये डेटा फर्स्ट है। अब देखिए पूछ रहा है के टी के किस दिशा में, इसमें के का कोई लिंक ही नहीं है, तो इसका मतलब फर्स्ट की तो आवश्यकता हो ही नहीं सकती। अब सेकंड वाला देखिए, एम टी के उत्तर में है और के के पश्चिम में है, तो ग्राफ ऐसी बनेगा, एम टी के उत्तर में हो गया है ना, और के के पश्चिम में हो गया। अब उसने आपसे क्या पूछा था, के टी के किस दिशा में स्थित है, तो के टी के किस दिशा में स्थित है, नॉर्थ ईस्ट में होगा। इसका मतलब सेकंड वाले से उत्तर आ रहा है, पहले वाले में तो है ही नहीं, तो आंसर क्या रहेगा, केवल बी। केवल सेकंड से उत्तर प्राप्त किया जा सकता है, फर्स्ट से नहीं, क्योंकि फर्स्ट वाले में तो के का कोई लिंक ही नहीं है टी के साथ में, और सेकंड वाले में उसने एम टी के दिया हुआ है, तो आप बोल सकते हैं कि सर यदि एम टी के उत्तर में है और के के पश्चिम में है तो हम बता सकते हैं कि टी के के किस दिशा में होगा, नॉर्थ ईस्ट में होगा। इसका मतलब सर आप केवल दूसरे वाले से उत्तर प्राप्त कर सकते हैं, फर्स्ट वाले से नहीं कर सकते, तो आंसर क्या रहेगा, बी रहेगा। केवल सेकंड से उत्तर प्राप्त किया जा सकता है, फर्स्ट से नहीं। तो I think question number five सभी की समझ में आ गया होगा विद्यार्थी है ना। हाँ, जो विद्यार्थी मध्य में जुड़े हो मैं उनको बता दूँ कि हम डेटा सफिशिएंसी पढ़ रहे हैं, उसमें आज हमारा पार्ट वन की क्लास है। एक क्लास हमारी टू थर्टी पर रहती है, वो रहती है UPSC CSE क्वेस्ट पर, और एक क्लास रहती है हमारी four to five Unacademy learning app पर, और मंडे टू फ्राइडे हमारी क्लासेस का टाइम फिक्स रहता है। फ्राइडे Unacademy लर्निंग ऐप पर हमारा यूपीएससी का मॉक टेस्ट रहता है। तो चलिए इसी क्रम में मैं अगला प्रश्न आप सभी के सम्मुख रखता हूँ। क्वेश्चन नंबर सिक्स देखिए, जैसे कि मैंने आपसे वादा किया था कि क्वेश्चन नंबर सिक्स के अंत में मैं डायरेक्शन के क्वेश्चन को करने की ट्रिक बताऊँगा, है ना। तो पहले आप प्रयास कर लीजिए कि वो आर के किस दिशा में स्थित है, ठीक है। हाँ, क्वेश्चन नंबर सेकंड को मैं बिना ग्राफ बनाए आपको बताऊँगा कि इसके आंसर डायरेक्शन के क्वेश्चन इजी रहते हैं। डायरेक्शन के क्वेश्चन को के कुछ क्वेश्चनों को आप डायरेक्ट सॉल्व कर सकते हैं और ब्लड रिलेशन के भी कर सकते हैं। अभी डे वन है, इसलिए मैं आपको बिल्कुल प्रॉपर मेथड बता रहा हूँ। जब डे टू और डे थर्ड में बात करेंगे तो फिर पूरा डेटा सफिशिएंसी आपका ट्रिक पर चलेगा, ठीक है भैया? हाँ, जहाँ ट्रिक अप्लाई होती है वहाँ मैं खुद ही बता देता हूँ विद्यार्थियों को कि इसे इस प्रकार से भी हल किया जा सकता था, ठीक है। चलिए, तो I think question number six आप सभी ने कर लिया होगा, है ना। एक मिनट का समय वैसे लगना नहीं चाहिए, क्योंकि साधारण प्रश्न है। देखिए, जैसा कि मैंने कहा था कि मैं इसे ट्रिक से बताऊँगा, तो पहले मैं इसे ट्रिक से बता दे रहा हूँ, फिर प्रॉपर बता दूँगा। देखिए, उसने बोला क्यू आर के किस दिशा में, इसका मतलब आपको क्यू तथा आर चाहिए। पहले वाले में क्यू है, दूसरे वाले में आर है, और दोनों को लिंक किससे बनना है, एम से। इसका मतलब आंसर क्या रहेगा, डी रहेगा। हो गया सॉल्व, ग्राफ बना नहीं है, क्योंकि पहले वाले में क्यू है, दूसरे वाले में आर है, और दोनों में कॉमन क्या है, एम है। इसका मतलब इन दोनों को एम के माध्यम से जोड़ा जा सकता है। अब ग्राफ बना के देख लीजिए, क्यू एम के पूर्व में है, क्यू पूर्व में है एम के। आगे उसने बोला एम आर के दक्षिण में है, एम किसके दक्षिण में है, आर के। तो क्या पूछ रहा था, क्यू आर के किस दिशा में है, तो साउथ ईस्ट आएगा। लेकिन पहले और दूसरे दोनों का प्रयोग करके आया ना, हमने उसको बिना ग्राफ बनाए बता दिया कि डी आंसर आएगा, और देखिए डी आया, आया ना। हाँ, डायरेक्शन के क्वेश्चन में आपको ये ध्यान रखना होगा, यदि आपको ये देखना है कि क्यू आर के किस दिशा में, तो हमारे दोनों एलिमेंट आने चाहिए। यदि वो दोनों एलिमेंट एक ही में आ रहे हैं तो केवल बी उत्तर हो जाएगा, केवल ए उत्तर हो जाएगा। यदि दोनों एलिमेंट दोनों को मिलाकर आ रहे हैं तो हमारा उत्तर क्या आएगा, बोथ वाला। और यदि हमारे जो दो एलिमेंट है दोनों में नहीं आ रहे तो इसका मतलब आंसर क्या हो जाएगा, सी, ना पहला ना दूसरा। समझ में आ गया? जैसे जैसे हम क्वेश्चन करते आएँगे आपको क्वेश्चंस को करने की मैं ट्रिक भी बताता जाऊँगा ताकि आपका समय बिल्कुल कम हो जाए, ठीक है भैया। तो चलिए अगले प्रश्न की ओर अग्रसर होते हैं, क्वेश्चन नंबर सिक्स से। देखिए क्या करा है, ए बी सी डी तथा ई में सबसे छोटा कौन है। देख लीजिए क्या कह रहा है, बी ई से छोटा है, डेटा वन फुट वन, और सेकंड में कह रहा है ए डी से छोटा है लेकिन सी से बड़ा है। तो आपको ये बताना है कि इन सब में सबसे छोटा कौन है, ठीक है। तो क्वेश्चन नंबर सेवन को जल्दी से बनाइए भैया, ठीक है। हाँ, ये आपका रैंकिंग ऑर्डर का प्रश्न आ गया, ठीक है। देखिए जैसे कि मैंने आपको बताया डेटा सफिशिएंसी को करने के लिए आपको सात चैप्टर आने चाहिए, coding recoding, blood relation, direction, ranking, setting, clock, calendar. और वो ये सातों मैंने आपको पढ़ा दिए। क्लॉक और कैलेंडर का हमारा मैराथन रहा था, ठीक है। हाँ भैया, तो इसीलिए आपको ये सात चैप्टर पढ़ाने के बाद ही डेटा सफिशिएंसी कराया गया है, ताकि आप और जिन विद्यार्थियों ने चैप्टर नहीं पढ़े हैं वो मेरी प्लेलिस्ट पर जाकर देख सकते हैं, ठीक है।
और जिन्होंने अभी तक हमारा Unacademy का टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन नहीं करा है, जल्दी से Unacademy का टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन करिए, ताकि आपको बिना रुके टुके हमारी क्लासेस की इन्फॉर्मेशन मिलती रहे, पीडीएफ्स मिलते रहें, ठीक है। और आपके डाउट भी उसके माध्यम से क्लियर होते रहते हैं, क्योंकि आप सभी को पता है कि जो हमारा टेलीग्राम ग्रुप है उसमें बच्चे डाउट भी सेंड कर देते हैं, तो उनके डाउट आपस में ही सॉल्व हो जाते हैं, या कोई रेयरेस्ट है कि मेरे बताने से पहले कोई विद्यार्थी ना बता पाए, क्योंकि हम हमारे सभी विद्यार्थी UPSC Prelims के हैं। चलिए देख लेते हैं। ए बी सी डी तथा ई में सबसे छोटा कौन है? देखिए क्या कह रहा है, बी ई से छोटा है, बी छोटा है ई से, ई बड़ा हो गया बी से, फर्स्ट इंफॉर्मेशन। सेकंड वाली कह रहा है ए डी से छोटा है, ए किससे छोटा है? डी से, ए छोटा है डी से, लेकिन सी से बड़ा है, ये सेकंड इंफॉर्मेशन। अब देखिए फर्स्ट और सेकंड में कोई लिंक नहीं है, एक एक तो बन सकता है E B D A C, इसके माध्यम से सबसे छोटा कौन है? सी। एक क्या बन सकता है? D A C B E, इसके माध्यम से कौन है? ई है, तो इसका मतलब क्या आ जाएगा? सी आ जाएगा। पहला और सेकंड दोनों के माध्यम से उत्तर प्राप्त नहीं किया जा सकता, मतलब इन सब में सबसे छोटा कौन है ये हम नहीं बता सकते क्योंकि इन दोनों का कोई लिंक नहीं बनना है, है ना। फर्स्ट और सेकंड को जोड़कर भी हम नहीं देख पा रहे हैं कि ई बी डी ए भी बनेगा, क्योंकि इसके माध्यम से ये ग्राफ बनना है और इसके माध्यम से बनना है। मैंने आपको पहले ही बताया था डेटा सफिशिएंसी में कंफर्म आंसर बताना होता है, ऐसा नहीं है कि सर इसमें तो हम सर हम तो पहला वाला बना सकते हैं ना, या सर आप तो बताते कि उत्तर हो जाएगा सी तथा ई नहीं। डेटा सफिशिएंसी में कंफर्म आंसर आना चाहिए, चाहे वो ब्लड रिलेशन हो, चाहे वो रैंकिंग ऑर्डर हो, चाहे वो seating arrangement हो या डायरेक्शन हो या क्लॉक हो। यदि कंफर्म आंसर नहीं है तुरंत आंसर लगाइए सी, मतलब दोनों का डेटा आपके लिए पर्याप्त है, ठीक है। तो क्वेश्चन नंबर सेवन भैया सभी के समझ में आ गया होगा। चलिए अगले प्रश्न की ओर अग्रसर होते हैं। देखिए मैंने कोशिश वही करी है कि हर प्रकार के दो दो प्रश्न आपको दिए जाएं ताकि आप जुड़ सकें उनसे। क्या कह रहा है पी क्यू आर एस तथा टी में सबसे भारी कौन है? बनाइए इसको जल्दी से, डेटा आपके सामने है फर्स्ट और सेकंड। देखिए एक एक प्रश्न बहुत महत्वपूर्ण है, पूरी क्लास हमारी बहुत महत्वपूर्ण रहती है। केवल 40 से 45 मिनट का हमारा लेक्चर रहता है, मिनिमम 40 मैक्सिमम 50। और रेयरेस्ट है कभी वन आवर से अब चला जाए, रेयरेस्ट है या 30 मिनट से बिलो चला जाए। वैसे 30 मिनट से बिलो नहीं रहता है, वो डिपेंड करता है कि क्लास का कंटेंट कितना रह गया है। जैसे कि क्यू वन क्यू का लास्ट पार्ट जो था हमारा, आई थिंक पार्ट थर्ड जो था वो 30 से 35 मिनट का रहा था, क्योंकि उसमें ज़्यादा कुछ रहता नहीं है, ठीक है। तो चलिए क्वेश्चन नंबर एट देख लेते हैं। पी क्यू आर एस तथा टी में सबसे भारी कौन है? एस केवल पी से भारी है, बड़ी काम की इंफॉर्मेशन है।
एस केवल पी से भारी है। फर्स्ट इंफॉर्मेशन केवल का मतलब आ गया फाइव और फोर, ये ये रहेगा अरेंजमेंट। आगे बोला उसने क्यू आर से भारी है, क्यू आर से भारी है लेकिन टी से हल्का है, ये अरेंजमेंट सेकंड। अब यदि आप फर्स्ट और सेकंड को मर्ज कर देते हैं, फर्स्ट और सेकंड को मर्ज कर देते हैं तो उनकी नंबरिंग यही बनना पॉसिबल है। इसका मतलब क्या अरेंजमेंट बनेगा, टी मैं यहाँ लिख देता हूँ, फिर क्यू, फिर आर, फिर एस और फिर पी। क्या पूछ रहा है इन सब में सबसे भारी कौन है, टी आया, लेकिन वो आपको कैसे प्राप्त हुआ, जब आपने फर्स्ट और सेकंड दोनों को क्या करा, जोड़ा, तो आंसर क्या आ जाएगा डी। मतलब यदि फर्स्ट और सेकंड दोनों इंफॉर्मेशन का भी एक साथ प्रयोग करते हैं तो उत्तर उत्तर प्राप्त किया जा सकता है। जैसे ही उसने केवल फर्स्ट वाले में कंफर्म कर दिया है कि एस केवल पी से भारी है, इसका मतलब एस फोर्थ नंबर पर होगा, पी फिफ्थ नंबर पर होगा। आगे उसने बोला कि क्यू आर से भारी है लेकिन टी से हल्का है, इसका मतलब ये वन टू थ्री बन गया। अब यदि आप इसे मर्ज कर देते हैं तो इसका मतलब क्या है, इसका अरेंजमेंट यही रहेगा, आप ऐसे तो बना नहीं सकते एस पी टी क्यू और आर, फिर एस सबसे भारी हो जाएगा जबकि एस केवल पी से भारी है, तो अरेंजमेंट इसका यही बनेगा। अगर यही बनेगा तो दोनों को मर्ज करके आप बता सकते हैं कि टी सबसे भारी है, तो आंसर क्या रहेगा डी। इसका मतलब पहले और दूसरे का प्रयोग कर आप ये बता सकते हैं कि भैया, ठीक है। चलिए अगला प्रश्न देख लेते हैं, क्वेश्चन नंबर नाइन, बड़ा ही अच्छा क्वेश्चन है। इंडिया का कोड क्या है, I N D I A. अब उसने बोला है आपसे, क्या बोला है उसने आपसे, हिंदी का कोड है वन थ्री फाइव टू थ्री और राजधानी R double A J D H N I, राजधानी का कोड है nine six six four two one six five three. तो आपको बताना है कि इंडिया का कोड किससे प्राप्त किया जा सकता है, ठीक है जी, फर्स्ट वाले से, सेकंड वाले से, दोनों को मिलाकर या दोनों को मिलाकर नहीं। तो बनाइए जल्दी, देखिए कोडिंग डिकोडिंग मैंने कोशिश ये करी आज, देखिए ब्लड रिलेशन का भी क्वेश्चन आपको करा दिया, डायरेक्शन का भी करा दिया, आई थिंक रैंकिंग का भी हो गया, क्लॉक का, और आई थिंक इसमें seating arrangement का नहीं हुआ। जो सात टाइप होते हैं उनमें से मैंने आपको पांच क्वेश्चन, पांच टाइप के करा दिए, हर टाइप से मैंने दो दो क्वेश्चन कराए हैं ताकि आपका बेस बन जाए, ठीक है। देखिए बड़ा ही साधारण प्रश्न है, इसको आप बिल्कुल कर सकते हैं। कोडिंग डिकोडिंग में मैंने आपको पढ़ाया हुआ है ना, हाँ, तो देख लीजिए जल्दी से इंडिया, क्वेश्चन नंबर नाइन देख लीजिए जल्दी से। थोड़ा समय देता हूं इसे करने के लिए क्योंकि आपको पोजीशंस याद है नहीं है, आप कौन सा मेथड लगाएंगे, सर लेफ्ट वैल्यू लगानी है, राइट वैल्यू लगानी है, सर यार नंबर कोडिंग है, सर लेटर कोडिंग है, डिजिट को ऐड करके लेकर आया सर, गुणा कर रहा है सर, इसे सोचने का समय तो दीजिए। या हिंदी की वैल्यू यदि तेरह हज़ार पाँच सौ तेईस है तो राजधानी की वैल्यू तो सर करोड़ों में आ रही है, तो इंडिया तो हमारा बहुत बड़ा है, सर पॉपुलेशन लिखनी है क्या इसमें, ठीक है। तो चलिए मैं आपको बता देता हूँ। देखिए हिंदी है, H I N D I, इसको लिखा है वन थ्री फाइव टू और थ्री। राजधानी R A A J D H A N I, इसका कोड क्या लिखा है? Nine six six four two one six five three. अब देखिए हिंदी में से तो इंडिया बना नहीं सकते क्योंकि इसमें आई एन डी आई लेकिन ए मिसिंग है, इसका मतलब पहला वाला तो डेटा बेकार हो गया। अब सेकंड वाला देखिए, इंडिया कैसे बन जाएगा? इंडिया ऐसे बन जाएगा, आई है, एन भी है, डी भी है और आपका आई भी है और ए भी। अब देखिए आर का कोड नाइन है, ए का सिक्स सिक्स है, जे का फोर है, डी का टू है, एच का वन है, ए का सिक्स है, एन का फाइव है और आई का थ्री है। तो इसका मतलब इंडिया का कोड केवल आप सेकंड वाले से बना सकते हैं। तो आंसर क्या आ जाएगा बी, केवल सेकंड से उत्तर प्राप्त किया जा सकता है, फर्स्ट से नहीं, क्योंकि हिंदी में भैया ए नहीं है और दोनों की आवश्यकता इसलिए नहीं है क्योंकि जब आपका राजधानी से ही कोड आ रहा है तो हिंदी को साथ में क्यों लेके चले, जब हमें पता है कि राजधानी से हम उत्तर प्राप्त कर सकते हैं हमारा आई एन डी ए और आई, इन्हीं लेटर से हमारा इंडिया बन रहा है, तो फिर हिंदी का हमें आसान क्यों लें, फिर तो हम राजधानी से ही बना लेंगे, है ना। तो आंसर क्या रहेगा आपका, बी रहेगा, केवल सेकंड से उत्तर प्राप्त किया जा सकता, फर्स्ट से नहीं। तो भैया क्वेश्चन नंबर नाइन सभी की समझ में आ गया होगा, बड़े ही मैंने अच्छा प्रयास किया है, वो आप बताएंगे कि सफल हुआ है या नहीं हुआ है। आप जितने ज़्यादा शेयर करते हैं उससे मुझे पता चलता है कि मेरे पढ़ाया पढ़ाया गया जो है वो कितने आपके लिए सफलतापूर्वक आप तक सिद्ध हो रहा है। अब क्वेश्चन नंबर टेन देख लेते हैं भैया। होम का कोड क्या होगा, मी का कोड है टू वन और रोम का कोड है फाइव सिक्स टू वन, तो आपको होम का कोड बताना है, ठीक है भैया। क्वेश्चन नंबर टेन जल्दी से देख लीजिएगा। और हाँ, आज मैं सभी विद्यार्थियों से ये कहना चाहूंगा, जितने भी विद्यार्थी हमारी इस क्लास को देख रहे हैं, क्लास कंप्लीट होने के बाद में टेलीग्राम ग्रुप में ये जरूर पोस्ट करना कि सर हमारे इतने क्वेश्चन सही गए हैं। कुछ ही विद्यार्थी करते हैं, मुझे पता है काफी व्यस्त रहते हैं, आप नहीं कर पाते होंगे, ये भी मैं मानता हूं, लेकिन मुझे भी तो ये पता चले कि कितने विद्यार्थियों का टेन में से टेन जा रहे हैं, टेन में से नाइन जा रहे हैं, टेन में से एट क्वेश्चन जा रहे हैं। लेकिन लगभग जो विद्यार्थी मेरे पास सेंड करते हैं उनका सेवेंटी से कभी बिलो नहीं गया, मतलब टेन में से seven question, eight question, nine question तक ठीक रहते हैं, टेन, टेन ऑन टेन भी रहते हैं। तो देखिए बड़ा ही अच्छा प्रश्न है, क्वेश्चन नंबर टेन आप सभी के सामने लिखा हुआ है। क्या करा है, होम का कोड क्या हुआ, देखिए मी का कोड क्या है टू वन और रोम का कोड है फाइव सिक्स टू वन। अब आपको चाहिए क्या, होम चाहिए, H O M E, M E का कोड आ गया टू वन, ओ का कोड आ गया सिक्स, लेकिन एच का कोड नहीं आ पाया, नहीं आ पाया ना।
और किसी और किसी माध्यम से बन नहीं सकता। आप बोलो सर उसने ऐसा कर दिया है कि ओ की वैल्यू होती है पंद्रह, पांच और एक छह, ठीक है भैया, लेकिन एम और ई की वैल्यू फिर दो और एक कैसे हो गई? इसका मतलब लेटर कोडिंग है, सिंपल। एम का कोड टू है, ई का कोड वन है, वैसे भी देख रहे हैं मी का टू वन लिखा हुआ है, ओ का उसने फाइव सिक्स लिख दिया है, सिक्स और फाइव। तो होम के लिए आपके पास एच का लेटर नहीं आ पाया, इसका मतलब आंसर क्या रहेगा? सी। फर्स्ट और सेकंड दोनों के माध्यम से उत्तर प्राप्त नहीं किया जा सकता। जी भाई, क्योंकि मी का कोड आ जाएगा तो एम ई मिल गया, होम रोम का कोड आ गया तो ओ एम ई आ गया, लेकिन एच का कोड नहीं आया, तो हम घर का निर्माण नहीं कर सकते मी और रोम से, ठीक है। उसके लिए एच की लेटर वैल्यू क्या है यहाँ पर? मिसिंग है। यदि मिसिंग है तो उत्तर नहीं आ सकता, तो आंसर क्या रहेगा इसका? सी रहेगा, ठीक है। तो I think question number ten सभी की समझ में आ गया होगा। चलिए आगे देखते हैं। देखिए आज हमने पार्ट वन कंप्लीट करा, जैसा कि मैंने आपको बताया कि सेवन चैप्टर, मैं बता देता हूं कौन कौन से, लिख देता हूं। कोडिंग डिकोडिंग पर बेस्ड रहता है, ब्लड रिलेशन पर बेस्ड रहेंगे क्वेश्चन, डायरेक्शन पे बेस्ड रहेंगे, रैंकिंग ये one two three four five आपका आ गया सेटिंग, सिक्स हो गया आपका क्लॉक और सेवन हो गया आपका कैलेंडर। ये लगभग मेनली हमारे सात चैप्टर हैं जिन पर हमारा डेटा सफिशिएंसी रहता है। आज हमने पार्ट वन कंप्लीट कर लिया है, कल हम पार्ट टू कंप्लीट करेंगे, कल थोड़े और एडवांस क्वेश्चन करेंगे इसमें, ठीक है। तो चलिए देखिए, जिन्होंने अभी तक हमारा टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन नहीं करा है वो जल्दी से टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन करें, ठीक है। और जो विद्यार्थी अभी तक प्लस या आइकॉनिक में Subscription लेने की सोच रहे हैं वो जल्दी से Subscription लें। और यदि Unacademy में आपको कहीं भी कोड रेफर करना है तो अप्लाई करेंगे पी यू जीरो वन, ताकि आपको मैक्सिमम डिस्काउंट मिले और मेरे को मैक्सिमम मोटिवेशन मिले, ठीक है। तो हमारी क्लास को लाइक एंड शेयर करिए। चलिए बाकी आपसे जल्दी ही मुलाकात होगी आफ्टरनून वाली क्लास में, इवनिंग वाली क्लास में। तब तक पढ़ते रहिए, स्वस्थ रहिए।